नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल इलेक्ट्रिकल गुरु पर स्वागत है। अगर आप हमारे YouTube चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे YouTube चैनल इलेक्ट्रिकल गुरु को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दो कैंप्स प्लेसमेंट के बारे में, जो इसी वीडियो में दोनों कैंप्स प्लेसमेंट की आपकी जानकारी प्राप्त होगी। दोस्तों, फ़र्स्ट कैंप्स है वो new Holland Indian private limited company के द्वारा ये कैंप्स आयोजित किया जा रहा है, जिसमें आपको अप्रेंटिस करने का भी साथ में मौका मिलेगा। जॉब के साथ साथ अप्रेंटिस का यह सुनहरा मौका रहेगा। इंटरव्यू लोकेशन जहाँ पर आपके कैंप्स प्लेसमेंट है उसकी लोकेशन होगी वो पांडुनगर कानपुर यूपी रहेगी। सैलरी की बात करें तो यहाँ ग्यारह हज़ार पचास रुपये सैलरी मिलने वाली है। इसमें केवल आईटीआई छात्र ही भाग लेंगे, न कि डिप्लोमा टेंथ ट्वेल्थ कोई भी स्टूडेंट इस कैंप्स प्लेसमेंट के अंदर भाग नहीं ले सकते हैं। आईटी अप्रेंटिसशिप कैंप्स का स्थान दे रखा है government ITI Pandunagar Kanpur. Campus placement की डेट दे रखी है वो सात फरवरी 2020 है और टाइम रहेगा कैंप्स प्लेसमेंट का वो सुबह दस बजे। कंपनी का नाम दे रखा है न्यू हॉलैंड ग्रेट नोएडा। आपकी जॉब की लोकेशन है वो भी ग्रेट नोएडा ही रहने वाली है। क्वालिफिकेशन दे रखी है आईटी। आईटी के अंदर आप एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों स्टूडेंट इस कैंप्स प्लेसमेंट के अंदर भाग ले सकते हैं। आईटी की ट्रेडिंग दे रखी है fitter, machinist, tractor machines, diesel machines, motor machines, turner, painter, electrician. ये आठ ट्रेड के स्टूडेंट ही इस कैंपस प्लेसमेंट के अंदर भाग लेंगे। अदर ट्रेड के स्टूडेंट इस कैंपस प्लेसमेंट के अंदर भाग नहीं ले सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट वो 18 से 24 ईयर के मध्य रखी गई है। यहाँ पर सैलरी और अदर बेनिफिट्स की बात करें तो यहाँ सैलरी है वो ग्यारह हज़ार पचास रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको सैलरी मिलने वाली है और साथ में आपको कैंटीन और ट्रांसपोर्ट है वो आपको फ्री में प्रोवाइड करवाए जाएँगे। डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट के अंदर आपको ऑल डॉक्यूमेंट्स, रिज्यूम और आधार कार्ड आपको साथ में लेकर जाना होगा और इन सभी के आपको फोटो प्रतियों भी साथ में लेकर जाना होगा और आपको साथ में दो पासपोर्ट साइज की फोटो भी आपको साथ में लेकर पहुंचना होगा। यहाँ पर आप नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं, नोटिफिकेशन दे रखा है न्यू हॉलैंड ग्रेट नोएडा। ट्रेडें दे रखी है, एज है वो अठारह से चौबीस ईयर मध्य है। यहाँ पर सैलरी क्या है ग्यारह हज़ार पचास रुपये पर मंथ के हिसाब से, फ्री कैंटीन और ट्रांसपोर्ट सुविधा दे रखी है। डेट सात फरवरी दो हज़ार बीस है। रिपोर्टिंग टाइम है वो आपका दस बजे कैंप से स्टार्ट हो जाएगा, दस बजे उससे पहले पहले आपको वहाँ पर पहुँचना होगा। वेन्यू दे रखी है गवर्नमेंट I T Pandunagar Kanpur. अब हम बात करते हैं सेकेंड कैंप्स प्लेसमेंट की। जो सेकेंड कैंप्स प्लेसमेंट है IT कैंप्स प्लेसमेंट है। स्थान दे रखा है कैंप्स प्लेसमेंट का आईटी सारसपुर अहमदाबाद। ये कैंप्स प्लेसमेंट है, ये अहमदाबाद गुजरात के अंदर आयोजित किया जाएगा। कैंप्स प्लेसमेंट की डेट है वो सात फरवरी 2020 रखी गई है और कैंप्स प्लेसमेंट का टाइम है वो सुबह है ग्यारह बजे रहेगा।
कंपनी का नाम दे रखा है सिटलम इंडियन प्राइवेट लिमिटेड है। Electricité de France groups. Qualification इसी में भी आईटीआई रखी गई है, जिसके अंदर एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों स्टूडेंट भाग ले सकते हैं। ट्रेड की बात करें तो इलेक्ट्रीशियन और वायरमैन दो ट्रेड के स्टूडेंट इस कैम्पस प्लेसमेंट के अंदर भाग ले सकते हैं। यहाँ पर टोटल वैकेंसी है वो बानवे पद निकाले गए हैं। डॉक्यूमेंट के अंदर आपको ऑल डॉक्यूमेंट्स लेने होंगे और साथ में आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक पासबुक की फोटोकॉपी और आपको दो पासपोर्ट साइज है वो फोटो भी आपको साथ में लेकर वहाँ पर जाना होगा। यहाँ पर आप नोटिस देख सकते हैं, कैंपस इंटरव्यू IT Saraspur. Company का नाम दे रखा है यहाँ पर सेटलम इंडियन प्राइवेट लिमिटेड इलेक्ट्रेड the France group से। ट्रेड दे रखी है इलेक्ट्रीशियन और वायरमैन, टोटल पोस्ट दे रखी है बाण में। दोस्तों इसी प्रकार वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहें। अगर आपने हमारे युट्युब चेनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।